ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारे बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रु सादर जैसी कृष्ण हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आचारे धर्मी द्रशास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं डेनिक राशी फल यह राशी फले 16 जनवरी 2021 शनिवार का दिन है पोश माह के शुक्र पक्ष की तरतियातिती है शतिविशा नामक नक्षत रहेगा कुम्प राशी में चंद्रमा बिद्यमान रहेंगे देशासूल के अगर हम बात करें तो पश्चिम दिसा में रहेंगे इसलिए पश्चिम दिसा की यात्रा करना नुकसान दाइसा भित होगा यदि किसी कारण वस पश्चिम दिसा की यात्रा करना बहुत ज़्यादा वश्यक हो तो अद्रक खा करके यात्रा शुरू कर सकते हैं राहुकाल जोकी प्रातह नो बजे से लेके साड़े दस बजे तक रहेगा इस दोरान किसी भी प्रकार का शुब मांगलिक या नया कारी आपको नहीं करना चाहिए क्योंकि राहुकाल के दोरान किसी भी प्रकार का शुब और मांगलिक का रिक्रम संपन्न नहीं किया जाता है हलांकि राहुकाल का निर्णे आप अपने ख्षित्र के पंचांग या केलेंडर के नुसार कर सकते हैं क्योंकि राहुकाल कई स्थानों पर माना जाता है और कुछ स्थानों पर नहीं भी माना जाता है देनिक ग्रह गोचर के दिए हम बात करें तो ग्रहों के राजा सूरी देव जो की मकर राशी में वहीं चंद्रमा की बात करें तो वो कुम्ब राशी में मंगल ग्रह मेस राशी में बुढ मकर राशी में देव गुरु ब्रहस पती जो की मकर राशी में शुक्र धनु राशी में, शनिदेव मकर राशी में, राहू वरशब्त थाकेतू व्रश्चिक राशी में विराजित रहेंगे। इसके अलावा भी इनको कई गुप्त फायडे भी हो सकते हैं। अब हम आपको मेंस से लेकर के मीन सभी बारा राशी वालों का देनिक राशी फल बताने जा रहे हैं। हमारी इस ग्यानवर्धक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेयर करिएगा, लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अवश्च कर लीजे। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेंस रासी की, दिन उन्दाती कारक है, आपकी प्रतिभाव योगिता के अनुर्षार आपको अपने कारियों के उचित परिणाम प्राप्त होंगे, कामकाज तथा केरियर को महत्तु देंगे, परंतु पहली प्रात्मिक्ता आपकी परि आना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक छे होगा, भागिशाली रंग आपका लाल होगा, अब हम बात करते हैं ब्रशबरासी की, आज आप अपनी जिम्मेदारियों को बखुबी अंजाम देंगे, साथ ही आपकी अपनी होबी संबंदी का घर के बड़े वुजुर्गों का प्रेम तथा आशिरवात बना रहेगा, सामाजिक कल्यानकारी संस्था में आपका उत्तम योगदान रहेगा, जिसकी वजह से आपकी प्रसंसा होगी, दूसरों के पारिबारिक मामलों में उलजने से आपको बचना चाहिए, अनथा आपक के रूप में किसी भी गरीब व्यक्ति को आटा या गेहूं का दान करेंगे, तो आपका दिन शुफल दाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक नो होगा, भागिशाली रंग आपका सफेद होगा, अब हम बात करते हैं मिथुन राशी की, कोई शुब समयचार मिलने से मन में प्रसनता बनी रहेगी, धन की आवक जावक लगी रहेगी और परिवार के सांथ किसी धार में कत्वा सामाजिक आयोजन में भाग लेने का आउसर भी प्राप्त होगा, विवाह योग्य व्यक्तियों की विवाह की बात आगे बड़ेगी, दिन के दूसरे पक्ष में क मचलियों को आटे की गोलियां डालना आपके लिए शुफल दाई साबित होगा, आपका भाग्यशाली अंक तीन होगा, भाग्यशाली रंग आपका हरा होगा अब हम बात करते हैं करकराशी की, इस समय दिल की बजाए दिमाग से काम लेने की अवशकता है, गरह स्थितियां आपके पक्ष में बनी हुई है, अतहा आप अपने काम को पूरी गंभीरता वसंजिगीदी से अंजाम दे भविशी को लेकर कोई सकारात्मक योजना बनेगी शाशकी कारियों को सुलजाने के लिए किसी अनुभव विक्ति का सहयोग आपको मिलेगा, जिससे उलजे हुए सभी काम आपके सुलज जाएंगे, और कुछ लोग आपके खिलाप नकरात्मक वातावरन बनाने का प्रयास करेंगे, लेकिन वो सफल नहीं हो पाएंगे, उप भी फल खाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक आठ होगा, भागिशाली रंग आपका बादामी होगा, अब हम बात करते हैं सिंग रासी की, किसी प्रतिष्ठित व्यक्ति से मुलाकात आपकी सफलता के द्वार खोलेगी, धर्मिक अपने कारियों के प्रति समर्पित रहे, दूसरों के मामलों में ज़्यादा इंटर्फेर करने से आपको नुकसान हो सकता है, और उपाई के रूप में यदि आप गाय को मसूर की डाल रूटी के साथ रख करके खिलाएंगे, तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा, भागिशाली रंग आपका औरेंज होगा, अब हम बात करते हैं कन्याराशी की, आज दिन पूर्ण तह व्यस्तत हैगा, और शाष्की कारियों में आपको बड़ी सफलता और विजय हासिल होगी, अब अपनी सूजबूज द्वारा अपने विरोधियों को प्रास्त करने में सक्षम रहेंगे, तथा अपनी ख्रमता को कारियर, प्रोफेशन, आध्यात माधी कारियों में लगाएंगे, रूज मर्रा के देने कार्य बड़ी आसानी से पूर्ण होते जाएंगे, परन्तु कई मामलों में धैर इसे काम लेने की आउशक्ता है, जल्दबाजी तथा पक्षियों को दाने डालना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक तीन होगा, भागिशाली रंग आपका हरा होगा अब हम बात करते हैं तुला राशी की आपको अपने कारियों के सकारत्मक परिनाम हासिल होंगे इसलिए अपने कारियों के प्रती पूरी तरह निस्ठावान रहे सांथी सामाजी गती विदियो में भी आपकी उपस्तिती बनी रहेगी भूमे भवन भाहन खरीत फरोक्त का काम भी संपन हो जाएगा ध्यान रखे कि आपका ही कोई नजदी की मित्र आपके खिलाप कोई शडियंत्र फैला सकता है इसलिए ऐसे लोगों से बचना आपके लिए बहुत आवश्य होगा और विद्यारति अपने लक्ष को ध्यान में रख करके आगे बढ़ेंगे तो आवश्य ही उनको फाइदा होगा और उपाई के रूप में शंकर भगवान के मंदिर में कच्चा दूद और गंगा जल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित हो आपका भागिशाली अंक दो होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं व्रश्चिक रासी की आज अपना ध्यान भावी लक्ष की और पूरी तरह आपके इंद्रित रखे आपको उज्जित परिणाम हासिल होगे और अपने आप में चमतकारिक को व्यवस्तित पूर्ण तरीके से निप्टाने का प्रयास करें व्यस्तिता के बावजोच सामाजी कारियों में आपका ध्यान बना रहेगा कोई भी काम जल्द बाजी न करें और व्यवसाय में बदलाव या परिवर्तन की संभाव नाए प्रभल होगी कभी-कभी मंदी की वज़े से मन आपका विचलित हो सकता है और उपाई के रूप में हनुमान जी के मंदर में सिंदूर चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं धनुराशी की समाई प वशक्ता होगी अपने जीवन में किसी प्रकार की कोई नई शुरुबात भी आप करेंगे कभी कभी फालतू कामों और दोस्तों के साथ घूमने फिरने में आपका समय बितित होगा जल्दबाजी में कोई भी नड़ने न करे और उपाई के रूप में लाल कुंकुं का तिल संपर्क को भी बढ़ाने के लिए प्रयासरत रहेंगे नए मित्र नए लोग आपके जीवन में आ सकते हैं जिनके माध्यम से आपको एक नई शुरुबात करने का आउसर मिलेगा अपने व्यक्तितों को आपको और अधिक प्रभावी बिनाना चाहिए अज किसी भी प्रकार का लोन या उधार लेने की योजना ना बनाएं क्योंकि भविश्य में उसे चुकाने में दिक्कते आपको उत्पन हो सकती हैं सांथी किसी भी व्यक्ति के साथ धन संबंदी लेंदन बिल्कुल न करें कई बार ज्यादा सोच विचार करने से हाथ से कोई काम निनिकल सकता है इसलिए ऐसे कारियों से आपको साउधानी बरतना चाहिए और उपाई के रूप में मा दुरगा के मंदिर में लाल फूल चड़ाना आपके लिए शुफल दाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक दो होगा भागिशाली रंग आपका आसमानी होगा अब हम बात करते है कुम्बराशी की आज कई प्रकार की गति विदियों में आपकी व्यस्तदा बनी रहेगी सांथी सामाजिक दाईरा बढ़ेगा कहीं से मन मताबिक आपको फाइदा भी होगा धनलाब होगा रुका हुआ पैसा भी मिलेगा मैन सम्मान के साथ साथ संतान की उन्नती और प्रग करके रहना चाहिए और उपाई के रूप में भगवान गनेश जी के मंदिर में गुर चड़ाना आपके लिए शुपल दाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक एक होगा भागिशाली रंग आपका नीला होगा अब हम बात करते हैं मीन राशी की आज का दिन पारिवार निश्चय सक्ती से निकालने में सक्षम हो जाएंगे कभी कभी दूसरों की बातों में आकर आप अपना नुकसान कर सकते हैं इसलिए इस प्रकार के काजियों से आपको साउधान रहना चाहिए जल्दबाजी में कोई भी निर्णे न करे कोई ऐसा विक्तिया आपके जीवन में आ सकता है जो आपको सही सलह देगा जिसके कारण आपको आगे चल करके बहुत अधिक फाइदा हो सकता है और उपाई के रूप में घर से निकलते समय यदि आप मिसरी और सोफ खां लेंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक चार तो मित्रो या बारा राशी का देनिक राशी फल और उनको करने वाले उपाई तथा भागिशाली अंक और भागिशाली रंग हमने आपको बताए हैं हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेर करिएगा लाइक करिएगा कमिन करिएगा और यद अधिक से अधिक सी आपको अधिक से अधिक से अधिक लगों